Hello friend, welcome to Graphic Nest. Friend, मेरी जो आज की वीडियो है वो InDesign पर है और फ्रेंड इस वीडियो में मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट सीक्रेट जो InDesign का वो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, वो है सीक्रेट ऑफ कॉर्नर बॉर्डर। तो आप देखेंगे मैंने ऑलरेडी सामने एक रेक्टेंगल ड्रॉ किया हुआ है और उसके कॉर्नर में कुछ बॉर्डर बना हुआ है, ठीक है। इसमें खास बात क्या है कि जैसे ही आप इसको छोटा बड़ा करते हो, इसका साइज इंक्रीज या डिक्रीज करते हो, तो देखेंगे इसका जो बॉर्डर है वो उसी के अकॉर्डिंग आपका छोटा बड़ा हो रहा है, ठीक है। तो ये किया कैसे गया है, इसका बहुत ही सीक्रेट तरीका है, मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, ठीक है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर कि ऑलरेडी मैंने यहाँ पर एक रेक्टेंगल ड्रॉ किया हुआ है और कॉर्नर रखे हुए हैं, ठीक है। देखो फ्रेंड, इसमें एक और इम्पोर्टेंट मैं आपको बात बता देता हूँ, ये जो है ये अलग से एक इमेज है, मैं आपको दिखा देता हूँ, ये लिंक करी हुई है, ठीक है। लेकिन जनरली आप जैसे लिंक प्लेस करते हैं तो उसके साथ ये मूवमेंट नहीं होती है। आप अगर बॉर्डर में प्लेस कर देते हैं या किसी रेक्टेंगल के कॉर्नर में आप प्लेस करते हो तो ये कभी भी मूवमेंट इसकी नहीं होती है। तो इसका एक सीक्रेट तरीका है, वो ये है कि मैं दिखा देता हूँ आपको इसको करना कैसे होता है। सिंपल आप एक बॉर्डर को आप इस सेलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। इसको मैं थोड़ा यहाँ पे रख लेता हूँ और आपको करना है क्या, जैसे ही आप इसको सेलेक्ट करते हैं तो इसके कॉर्नर में एक ब्लू पॉइंट बनता है, ठीक है। आपको ब्लू, ब्लू पॉइंट से आपको सिंपल पिक करना है माउस से और ऑल्ट के साथ इसके स्टार्टिंग में, जैसे एस के स्टार्टिंग में आपको ड्रॉप कर देना है, ठीक है, ऑल्ट के साथ। अब ऑल्ट के साथ जैसे ही आप ड्रॉप करेंगे तो इस तरीके का पैनल ओपन होगा, ठीक है। तो फ्रेंड ये ध्यान रखना, ये जो मेरा है टेक्स्ट बॉक्स है, तो इस टेक्स्ट बॉक्स को आपके कॉर्नर में आपको उसको सेट करना है, ठीक है। आप सबसे पहले एक इंपॉर्टेंट मैं बात बता देता हूँ, ये जो मेरा बॉर्डर है ये मैंने एक टेक्स्ट बॉक्स लिया हुआ है, ना कि ये एक आपका कोई रेक्टेंगल मैंने ड्रॉ किया हुआ है, ठीक है। तो टेक्स्ट बॉक्स है, टेक्स्ट बॉक्स के अंदर मैंने ये जो टेक्स्ट है वो सेंटर में प्लेस किया हुआ है। तो इस तरीके से पैनल ओपन होगा। अब इस पैनल पे आ जाता हूँ मैं। तो इस पैनल पे आपको क्या करना है, पहले ये जैसे टेक्स्ट फ्रेम है, यहाँ पे भी टेक्स्ट फ्रेम आपको चूज करना है सिंपल, और आप यहाँ पे जीरो जीरो सेट कर लीजिए, ठीक है। तो अभी इसकी पोजीशन यहाँ पर आ रही है, तो आपको पोजीशन यहाँ पे टॉप कॉर्नर में रखनी है, यहाँ पे टॉप कॉर्नर में रखनी है। देखेंगे यहाँ पर आ गया। लेकिन आपने ध्यान दिया होगा मेरा जो बॉर्डर है वो थोड़ा सा आउट था, तो आउट करने के लिए क्या करना है आपको, यहाँ पे इसका ऑफसेट सेट करना है। तो अभी के लिए मैं तीन सेट कर लेता हूँ और, और इसको माइनस थ्री एम एम करूँगा, सो that ये बिल्कुल उसके कॉर्नर पे आ जाएगा। तो फ्रेंड एक इंपॉर्टेंट बात, जो ये ऑफसेट है ये डिपेंड करेगा आपके बॉर्डर पे, आपका बॉर्डर कैसा है और कितनी, कितने एम एम पे ही सेट होता है, ठीक है। इसकी पोजीशनिंग मेरे को पता थी कि ये थ्री और माइनस थ्री एम एम में सेट होगा, तो इसलिए मैंने थ्री एम एम और माइनस थ्री डाल दिया, ठीक है। सिंपल यहाँ पे मैं ओके कर दूंगा, तो देखिए एक वाला जो एक बॉर्डर आपका यहाँ पे सेट हो गया, ठीक है। अब दूसरे बॉर्डर को आपको सेट करना है, तो दूसरे बॉर्डर को सेट करने के लिए सिंपल ये देखेंगे ब्लू है वाला आ रहा आपको, सिंपल यहाँ से ऑल्ट के साथ ड्रॉप करें, सॉरी पिक करेंगे एंड ड्रॉप करेंगे। ऑल्ट के साथ आपको छोड़ना है, ध्यान रखना। जैसे ही छोड़ेंगे तो फिर से ये चैनल आप, आ, फिर से ये डायलॉग बॉक्स आपका ओपन हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स सेलेक्ट करना है सिंपल, Text frame, sorry text frame select करना है। यहाँ पे आप जीरो जीरो सेट कर लीजिए, अभी के लिए जीरो सेट कर लीजिए। यहाँ से कॉर्नर और ये कॉर्नर, तो देखेंगे यहाँ पे आ जाएगा। तो वही आपको ध्यान है कि थ्री और यहाँ पे माइनस थ्री एम एम, तो देखेंगे यहाँ पे सेट हो जाएगा। सिंपल ओके कर लीजिए। इसी तरीके से इसको सिंपल ऑल्ट के साथ यहाँ पे पिक एंड ड्रॉप करना है। सिंपल यहाँ से पिक किया और यहाँ पे ड्रॉप किया ऑल्ट के साथ, फिर चैनल ओपन होगा। फिर आप टेक्स्ट यहाँ पे टेक्स्ट फ्रेम रख लेंगे, ठीक है। यहाँ पे ये वाला है हिस्सा, तो आप ध्यान रखना मेन खेल इसी का है, रेफरेंस पॉइंट आपको क्या रखना है और आपका ये जो आपका जो बॉर्डर है वो किस पे सेट हो रहा है, टेक्स्ट फ्रेम पे सेट हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे जीरो और जीरो आप सेट कर लीजिए, तो देखेंगे यहाँ पे आ जाएगा। अब देखेंगे यहाँ पे आप देखेंगे थ्री और थ्री रखेंगे। अब माइनस थ्री की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि ये ऊपर जा रहा था, ये एक्स वाई का उस उस हिसाब से ये लेता है, ठीक है। और यहाँ पे ओके कर लेंगे सिंपल। इसको भी इसी तरीके से आप इस ब्लू पॉइंट से आप पिक एंड ड्रॉप करेंगे ऑल्ट के साथ, फिर चैनल फिर से ये पैनल ओपन होगा, आप इसको टेक्स्ट फ्रेम रख लेंगे सिंपल, और इसके कॉर्नर के पॉइंट आप चूज़ कर लेंगे, ठीक है, जो है। और इसके बाद थ्री और थ्री आप रख लेंगे एक्स वाई, तो सॉरी ये माइनस थ्री और यहाँ पे थ्री चूज़ करेंगे तो देखेंगे इसके कॉर्नर पे जाके ये सेट हो जाएगा। सिंपल ओके कर, ओके कर लेंगे। तो देखेंगे फ्रेंड आपका उसी तरीके का बॉर्डर तैयार हो गया। आप देखेंगे कि ये उस तरीके से मूवमेंट इसमें हो रही है नहीं हो रही है कि जैसे मैं रेक्टेंगल को छोटा बड़ा करता हूँ तो देखेंगे ये इसने उस तरीके से ले लिया। आप देखेंगे जितना बड़ा कर लीजिए, आप जिस तरीके से रख लीजिए, ये बॉर्डर उसी के अकॉर्डिंग ही आपका मूव होगा। सो फ्रेंड ये था सीक्रेट ऑफ कॉर्नर बॉर्डर, ये जो खास टेक्निक थी जो मैंने आपके साथ शेयर करी। सो फ्रेंड I hope ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूज़फुल होगी। तो फ्रेंड आज की वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मैं कोई नई टेक्निक के साथ आपके साथ आऊँगा। तब तक के लिए वीडियो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरा चैनल जो सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.